हेलो गाइस वेलकम तो माई चैनल SSC नॉलेज गाइस आज हम लोग देखेंगे SSC MTS का जो पोस्ट होता है उसमें इंहांस सल्डी कितना मिलेगा जॉइनिंग के बाद ग्रॉस सल्डी कितना मिलेगा सब कुछ यहाँ पर डिसकर्स किया जाएगा एनिकी सल्डी स्लीप यहाँ पर आपको सो किया जाएगा जो लोग को पता होगा कि भ hm अभी जो है सेंट्राल गॉब्वनेंट में 28 परसन कि हिसाब से डिय मिलना two इस्ट आप हो चुका है तो उयांठाइशs पर्सन के हिसाब से डिय मिलना इस्टर हो को चुका है तो वही स्यल्री स्लिप में यहाँ पर पर्पर में बाकी है तो जो लोग अभी जोईन कर रहे हैं उनको यह जानना जरूरी है क्योंकि देखिए आपको पता होना चाहिए कि भाई अभी आपको कितना मिलना चाहिए आपके अकाउन में कितना सेल्डी आएगा और जो लोग एसे सी कर रहे हैं उनके लिए भी मोटिवेशन दिलाएगा क्योंकि देखिए जब आप लोग सेल्डी के बारे में जानते हैं कितना सेल्डी मिलेगा इस पोस्ट में तब आपका इस पोस्ट के लिए चाहत और भी बढ़ जाता है तो इसलिए आप जो है इसके मोटिवेशन भी आप एक ले सकते है तो चलिए यहां पर एक एक चीज यहां पर डिसकस किया जाएगा और मैं LDC के साथ भी कंपएर करूंगा जो CHSL वाले हैं उनके साथ भी कंपियर करूंगा कि इसके साथ कितना सेल्डी का डिफ्रेंस आता है ओभी यहां पर दिखाए जाएगा तो फेडियो का अंतर जरू देखना यह वाला देखती है भाग मत जाना क्योंकि देखिए यह जो सेल्ली है इतना आपको सेल्ली नहीं मिलेगा यहां पर बहुत सारे चीज जो है इसको ज्यादा मिल रहा है क्योंकि इनका ज्वाइनिंग इनक्रीमेंट मिल में चुका है अब इनक्रीमेंट क्या होता है ओछ देखिए एक्षै निमदी इंडिया इसका पोस्टिंग जो है नेयो देली में है अब नीचे अगर आएंगे देखिए डेजिगनेशन, माल्टी टैस्किंग इस्टाप और पे बैंड जो है आपका पे लेबल ओन पर आता है इसका बेसिक इस्टाट होता है अथ्रा हजार से अब अगर CHSL के बारे में थो सेलेक्शन होता है 19,900 से होता है बस इतना ही डिफरेंस होता है बाकी एक एक करके दिखाता है इहां पर इनका बेसिक पर देखिए अगर जूलाई से पहले जॉइन करते हैं वह डिपेंड करेगा आप जो है कब डिपार्टमेंट जोइन कर रहे है उसके उपार अगर मान लीजीए आप अगर जूलाई से पहले जॉइन करते हैं जैसे मान लीजीए कोई अगर कैंडिडेट जूलाई 2021 से पहले जॉइन कर चुका है MTS के रूप में तो उनको जो है इंक्रिमेंट मिलेगा 2022 जनौरी मन्त में और जो लोग जूलाई 2021 के बाद जॉइन करेंगे उनको इंक्रिमेंट मिलेगा जूलाई 2022 में तो यह आपको क्ल होता है अब देखिए इसे मान लीजीए इन्होंने 2018 में जॉइन किया था तब उनका जो है 18,000 बेसिक था अब 3% मिला मान के चलिए कि उनको इनकी मिला 2019 जनौरी में तो इसका 3% करेंगे तो लगभग और लगभग आएगा अगर कर लेंगे तो सारे 500 के आसपास आएगा तो अगर करेंगे तो लगभग और लगभग सेम आएगा सारे 500 के आसपास ही आएगा उसके बाद अगर फीड करेंगे तो लगभग 600 के आसपास आएगा निकि 2000 एक किसकी बात कर रहा हूं तो लगभग देखिए 1700 उनको ज्यादा मिलना हो चुका है 19,700 उनका जो है बेसिक हो चुका है जबकि 18,000 होना चाहिए था अब चलिए DA अब जो है इसको 28% के हिसाब से मिलना इस्ट हो चुका है अब 28% किसका देखिए जो भी क्यालकुलेशन होगा वो बेसिक के उपर 19,700 इसका बेसिक है इसका अगर 28% करेंगे तो देखिए इतना ही अमांट आएगा पांच हजर पांच हजर पांच हो चूल्स है अब देखिए एक जिसका पौपूलेशन 50 लाक्ट से जादा है उसको एक सीटी में गहा जाता है Y city जिसका population आपका 5 लग से जादा है और Z city जो है 5 लग से कम है तो अगर आप Z city देखे देली जो है metro city या एक city में आता है एक city में आपको जो आपका HR है या तो आपको 5,400 और आपका basic का 24% बेसिक का 19,700 का 24% अब जो भी दो amount में से जो भी amount maximum होगा वही वाला amount मिलेगा अगर आप 19,700 के 24% करेंगे तो आप लोग देख लिजी आपका 5,400 से कम ही आएगा इसलिए आपको 5,400 maximum amount है वो amount आपको HR के रूप में मिल रहा है अब नीचे अगर आएंगे TPT यानिकी transportation allowance यानिकी transportation allowance जो है 1350 और इसके उपर DA on TA यानिकी TA के उपर भी DA मिलता है वो भी 28% अब 1350 का 28% कर लिजीए तो लगबग देखें दोनों को add कर लिजीए 1728 अब अगर नीचे आएंगे देखिए औस allowance यानिकी इसको कभी-कभी आपका यह जो है ministry of finance अपका department of expenditure का अपका नोटिस है 2017 का यहाँ पर अगर subject पर देखेंगे implementation of the recommendation of the 7th central pay commission dress allowance यानिकी dress allowance या wash allowance के बारे में कहा गया है देखिए dress allowance uniform allowance सब को जो है मिलता है अब यह मत सोचना कि भाई पर मंत मिलेगा पर अब को मिलता है अनिकी आपको साल में एक यह बर में लेका जैसे July जैसे साल का आपका last माना जाता आपका जैसे मिने बोला इंक्रिवेंट बगरा के लिए तो उससाब से इसको पांच जो है जो है जो है जो है आपको नहीं मिल गा इतना क्योंकि इन्होंने तीन साल पहले जॉइन किया था तीन इंक्रिमेंट मिल चुका है इसलिए इनको ज्यादा मिलना है आपको अभी कितना मिलगा ओ मैं आगे आपको जरूर बताऊंगा अब देखिए डिडेक्शन डिडेक्शन और गॉर्ब्मेंट क्या है देखिए सी जी इजी आइस इसका फूल फॉर्म है सेंटरल गॉर्ब्मेंट एंप्लॉयर ग्रूप इंसुरेंट्स इसकीम एक लाइसी के आप कहिए सकते हैं कि आपका अगर मान लिए सर्विस प्रियोड में कोई भी आक्सिडेंट बगरा हो जाता है तो उसके को पेंट्सन बगरा मिलेगा तो इसमें देखिए कितना लिया जाता है बेसिक और डिये को एड करेंगे इसका टेन परसे इसको टोटल करेंगे तो देखिए आपका लगभग अब चौबिस सब्संटिंग या पच्चिस सब्सक्राइग आपका तो ओही आपका आमान जो है यहां पर उनको पच्चीस सब्सक्राइब किया जा रहा है अब सीजी एचस और की सेंट्रल गौब्मेंट हेल्थ स्कीम जो जिसके लिए आपको मेडिकल क्लेम बगराब कर सकते हैं तो इसके लिए आपको धाई सो रुपे हर महीन आपको देना पड़ता है अब एक से सेल ज इसके सब के लिए नहीं होगा बस इंहों ने कुछ उनका सेजि चेसे का कुछ जो इसतेमाल किया था या कुछ उन्होंने किया है तो उसके लिए इसका डेक्सेंट dwelling हुआ हूआ है और टोटल इसका ड्रेक्शन देखिए आप देखें सिवां तो लs ने एं को मैनस है अभी लेकिन आपको इतना नहीं मिलेगा आप देखे में और एक शाले स्लिप आपको थोरा सा दिखाना चाहाँगा देखिए यह जो है आपका देखिए यहां पर मन देख लिए जोलाई दो है किसान की करेंट पिछले मन का सेले सिलिप है डिपार्टमेंट सी बीडिट और आपका मल्टिटस्क इंस्टाप पे लेवेल देखे सब कुछ सेम है बस यहां पर डिप्परेंस कुछ नहीं है यहां पर भी देखिए बेसिक पर भी इनको भी मतलब इनको भी तीन इंकिवेंट मिल जुका है एक्चुली यह लोग जो है MTS 2016 के तुरू जो है जो है जॉइन इसका पोस्टिंग जो है OICT में है OICT जैसे कि मैंने बोला कि आपका फाइब लेक्स से ज्यादा जहां पर पॉपॉलेशन होता है उसको OICT कहा जाता है और यहां पर आपका HR का रूल से यह तो आपका 3600 मिल लगा नहीं तो आपका 16% और basic अब basic का 16% कर लिए जो भी amount maximum होगा देखे maximum एह ही amount आएगा इसलिए आपको 3600 आपको HR के रूप में मिल दा है बाकि देखिए TA बगरा सब कुछ सेम है देखिए TA यहां पर देखिए TA भी आपको यहां पर कम मिल देखिए TA आपको 900 मिलता है ओई सिटी एंजेड सिटी में लेकिन एक सिटी में आपको तेरा सो पचास मिलता है तो यहां पर 900 प्लास आपका DA और टीए कर लिजिए तो 1100 आपका बावान आपका होड़ा है तो अगर टोटल करेंगे देखिए आ लेकिन इन्हान अब आपका डीकॉवर की बाद आपको इन्हान देखिए इतना मिलता है अब चलिए अगर आप लोग अभी जॉइन करते हैं तो आपको कितना मिलेगा वह आपको यहां पर डिसकर्स किया जाएगा अब देखिए एक सिटी जैसे अपका हो गया है देली कलकाता मुंबाई चेन्नाई हाइदरबाद बंगलोर यह सब आपका एक सिटी में आता है और भी है तो आप लोग देख लेना उसके बाद देखिए आपार बेसिक जो है अट्रा हजार क्योंकि अभी अगर आप लोग जॉइन कर रहे है तो भाई 18,000 मिलेगा इससे एक पैसा भी ज्यादा नहीं मिलेगा आपको बेसिक की बात कर रहा हूं देखिए 18,000 का अप जो है 18% कर लीजिए आपको देखिए पांच हजार चालिस आपको मिलेगा हरे 18,000 का अगर आप 24 परसंट कर इंगे और आपका 5,400 जो भी मैक्सिम आथ आपको कर लीजिए देखिए यही मैक्सिम आपने बर्शान आपको आ क्या आईगा ले नगे खिर नहीं ले नहीं लिया गया इसलिए मैंने यहां पर नहीं जोड़ा है और MTS में सभी को dress allowance नहीं मिलता है किसी किसी department में मिलता है जिसमें dress code बगरा होता है उसी में अब देखिए उसके बाद जो है deduction मैंने यहां पर सब कुछ calculate कर लिया है जैसे NPS हो गिया CGHS हो गिया आपका group insurance जो था ओ भी मैंने यहां पर add कर लिया तो सब कुछ add करके जो है आ रहा है आपका 25 के आसपास तो total net पे इनको कितना मिलागा देखिए 37,500 अपको उसके बाद अगर हम लोग आएंगे OICT में OICT में भी देखिए 18,000 उसके बाद जो है DA देखिए same ही मिलेगा क्योंकि DA तो भाई basic के उपर ही आपका होता है तो DA तो भाई same ही मिलेगा चाहिए आपका posting OICT हो चाहिए आपका जेर सीटी हो अब HRR फिर से यहां पर changes होगा क्योंकि HRR जैसे की में ने बोला कि यह यहां पर NPS और आपका बाकी चीज में same detection होता है अब 25,208 आपको नेट पे आपको मिलेगा उसके बाद जो है देखिए जेर सीटी में पोस्टिंग होता है 18,000 और आपका देखिए DA तो यहां पर भी same मिलेगा क्योंकि DA में कोई changes नहीं होता है अब यहां पर HR आपको यह त पूटल करेंगे तो आप देखिए 25,992 यह आपका gross salary है और आपका डिरेक्शन होगा आपका 2584 और नेट पे देखिए नेट पे करेंगे तो भाई 30,408 आपका इनहां salary मिलेगा तो यहां पर कोई भी confusion मत रहेना कि आपको इतना कम नहीं मिलेगा जैसे दो एक दिन पहले मु सच्चा ही है और में आपको दिखाऊंगा जरूर तो भाई यही सच्चा ही है reality यही है इससे आपको एक पैसा भी ज्यादा आपको salary नहीं मिलेगा अगर हम लोग LDC से ज्यादा डिफरेंस नहीं है जैसे कि मैंने बोला था 2000 का डिफरेंस होता है देखिए यहां पर तो लगभग 2000 का डिफरेंस होता है MTS और LDC में अब work profile में changes आता है क्योंकि देखिए LDC का काम हमेशा computer में ही होगा MTS का काम जो है ओक किसी किसी department में आपको file और चैसे मान लिजिए file check बगरा करने के लिए file एक office दूसरे office ले जाने के लिए यह सब काम Gerox बगरा करवाने के लिए और कभी-कभी department में आपको जो है computer में में भी काम कड़ाया जाता है और dependent करता है आप कौन से department में जा रहे है उसके उपर से जैसे मैंने अगर आप लोग पिछले वाला वीडियो देखे होंगे तो तब मैंने कहा था जो लोग MTS income tax में हो गया या आपका CBT में हो गया तो जो अच्छा अच्छा department है top five में ने बताया था अर्टू जी अप सर्वें उप इंडिया इसे करके पांच department में ने बताया था उसमें मैंने कहा था कि आप लोग CHSL में जाने की जरूत नहीं है अगर आपको salary ज्यादा चाहिए ताब PASA के लिए बाकी LDC में जाने की जर आपको होगा बस एक 2000 का salary का difference आएगा उसका बाद देखिए यहां पर आएंगे सेम दिखिए यहां पर 25 सर यहां पर मिलता है यहां पर दिखिए सताइसाए 200 सेमी 2000 का difference होता है LDC और आपका MTS में ज्यादा कुछ नहीं होता है तो यहीं आपको दिखाना था reality जो है वहीं लगा है अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर शेयर जरू करना और मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए ताकि एससे मोटिवेशन वाला वीडियो आपको मिलता रहे तो चलिए तब तक लिए मिलते हैं